हे गाइस, तो क्या ये बोलना सही होगा कि Reliance डूब गया या फिर खरीदने का एक बहुत बड़ा मौका हमारे पास आ चुका है? लगभग आज के डेट में अगर आप देखना चाहोगे तो लगभग 9 से 10 परसेंट के आसपास जो है स्टॉक में गिरावट देखने को मिला और जैसे ही Market ओपन होता है केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देख लीजिए ओपन कितने पे हुआ था, लगभग टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन रुपीज़ पे। हाईएस्ट कितना गया था तो टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन ही हाईएस्ट था और लोएस्ट की बात करते हैं तो one thousand eight hundred fifty nine rupees के आसपास जो है ये केवल गिरावट देखने को मिला था। बहुत ज़्यादा भयंकर गिरावट है। इससे ये पता चलता है कि इसका जो क्वार्टर टू का जो असली चेहरा है वो सबके सामने आ चुका है, जो कोई भी आपको नहीं बताना चाहता, कोई भी नहीं बताना चाहता। मैं आपको लिख के दे सकता हूँ 98% लोग जो है Reliance के बारे में ये नहीं बताना चाहते हैं, क्योंकि बहुत बड़ी कंपनियाँ, बहुत बड़ी कंपनी है भाई, इसलिए बोलेंगे भाई कि नहीं जो भी है सही है, सही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए Reliance के पास 3 या 4 सोर्स ऑफ इनकम है, वहाँ से Reliance को एक या दो जगह ही काफ़ी बड़ा प्रॉफिट हुआ है, लेकिन बाकी सारे जगह में इसको जो है नुकसान पे नुकसान ही देखने को मिला है। ऊपर से अमेजॉन भी इसके पीछे पड़ा हुआ है और ये सच्चाई आज के डेट में आप लोगों को बताया जा रहा है। ये मेरे ख्याल से गलत है भाई, पहले ही बता देना चाहिए था, लोगों को नुकसान होने से बच जाते। देखिए 6 घंटे पहले यहाँ पर आप लोगों को बताया जा रहा है what should investor do with R I L Reliance industry post quarter two result. जो क्वार्टर टू का रिजल्ट पोस्ट हुआ था, तो अब आपको क्या करना चाहिए, बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए। देखिए मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि भाई क्वार्टर टू के रिजल्ट में बहुत ज़्यादा ही गड़बड़ है। मैंने लगभग 2 मिनट की वीडियो बनाई थी, सब कुछ बता दिया था 2 मिनट में, क्योंकि मैंने डायरेक्ट बोला था। डायरेक्ट बोलना मुझे सही लगा इस वजह से। अब देखिए लोगों को क्या होता है ना कि जब तक ठोकर ना लग जाए उनको समझ में नहीं आने वाला, तब तक उनको समझ में नहीं आने वाला। लगभग 5 घंटे पहले ये न्यूज़ आई है, 2 घंटे पहले ये न्यूज़ आई है। इससे ये पता चलता है कि Market जब ओपन था, Market आवर्स में ये खबर आई है, जहां पर आप लोग को बताया गया है कि Reliance industry slips over seven percent post quarter two result. तो जैसे ही क्वार्टर टू रिजल्ट पोस्ट किया था उसके वजह से 7% का आप लोग को गिरावट देखने को मिला। यहाँ पर भी वही चीज़ आप लोग को देखने को मिला और कोई भी चीज़ यहाँ पर और कोई भी रीज़न यहाँ पर नहीं बताया जा रहा है। यहाँ पर देख लीजिए पूरा जो न्यूज़ है वही चीज़ आप लोग को बताया जा रहा है। अब ये देखिए रिजल्ट की सच्चाई हम देखने की कोशिश करेंगे जो लोगों ने पहले इग्नोर कर दिया था, सही है। अब देखिए हम क्या करते हैं, जब भी हम कोई भी काम करते हैं तो एक साल के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, रिजल्ट देखने को मिलता है। देखिए क्वार्टर रिजल्ट को इग्नोर करने की कोशिश कीजिएगा, जब भी क्वार्टर रिजल्ट आती है तो आप इग्नोर करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसे लाखों लाखों नहीं, मान लीजिए 50 60 100 जितने भी 100 क्वार्टर रिजल्ट आ जाते हैं कि नहीं, क्वार्टर रिजल्ट आते रहते हैं तीन तीन महीने पर, तो इसका ज़्यादातर कोई वैल्यू नहीं होता। आप ये देखो, कभी भी आपने ये सुना होगा जो बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं, वॉरेन बफेट है या राकेश झुनझुनवाला है, ये कोई भी, अगर आपने ये तो जरूर सुना होगा, किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले पिछले 10 सालों का डेटा देख लो। बात सही है तो कमेंट में लिखो हाँ, बात सही है तो कमेंट में लिखो हाँ। आपने सुना होगा कि किसी भी कंपनी को खरीदने से पहले 10 सालों का डेटा देखो। क्या आपने कहीं पर यह सुना होगा कि क्वार्टर क्वार्टर का डेटा देखो? नहीं, 10 साल मतलब 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, ऐसे देखा जाता है। तो हम यहाँ पर अगर 1 ईयर के हिसाब से देखते हैं, देख लीजिए 2019, 19 सितंबर बताया जा रहा है और 2020 के बीच में। यहाँ दोनों के डिफरेंस में देखेंगे तो पेट्रोकेमिकल पहले कितना था, लगभग 38 के आसपास कंपनी को प्रॉफिट हो रहा था। थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, 38 के आसपास कंपनी को प्रॉफिट हो रहा था, सही है। फिर उसके बाद 25 था, गिरावट था। फिर अभी क्या हुआ कि 29 है, मान लेते हैं ये क्वार्टर रिजल्ट है, तो क्वार्टर रिजल्ट तक कंपनी ने थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट कर दिखाया है, लेकिन जो लास्ट ईयर है वहां से कंपनी ने पेट्रोकेमिकल में ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं किया है, सही है। ये पेट्रोकेमिकल। अभी रिफाइनरी में देख लेते हैं तो पहले 97 था और फिर यहाँ कितना है 62 के आसपास है। गिरावट है कि नहीं है? गिरावट है भाई। एक साल के अंदर कंपनी को इंप्रूव करना चाहिए था और इंप्रूव करना चाहिए था। लोग अपनी गलतियों को छुपाने के लिए क्वार्टर रिजल्ट को कंपेयर कर रहे हैं भाई। और उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर जो आपको थर्ड में बताया जा रहा, ऑयल गैस में तो केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिला। तो हमें क्या करना चाहिए, किसी भी नेगेटिविटी को ज़्यादा से ज़्यादा सुधारने की कोशिश करना चाहिए। या मान लो कि आप कितने भी बड़े इंसान हो, एक गलती अगर आप कर दे तो वो भी छोटा से छोटा, तो आपका पूरा डिग्निटी या चाहे जो भी है वो मिट्टी में मिल सकता है। इसलिए हमें हर एक चीज़ को फॉलो करना चाहिए। अब यहाँ पर देख लीजिए रिटेल में, रिटेल में अगर देखना चाहेंगे तो लास्ट ईयर में कितना था, लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 41 के आसपास कंपनी बताई जा रही है, 41। फिर यहाँ पर 31 हो चुका था, सही है, गिरावट था। फिर यहाँ पर 39 था, 39 ही है, मतलब लास्ट ईयर से भी रिटेल में आप लोग को थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिला। लेकिन हाँ, एक चीज़ है जो Reliance को केवल आगे ही आगे लेके जा रही है, वो है डिजिटल सर्विस। पहले लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कितना था, लगभग 16,000 के आसपास था। फिर कितना था, 21,000 हो गया, अभी कितना 22,000 के आसपास है। तो लोग बस यही सोच रहे हैं कि भाई डिजिटल बिजनेस तो आगे बढ़ रहा, आप ये तो देखो कि सोर्स ऑफ इनकम क्या है Reliance इंडस्ट्री का। देखिए मैं किसी भी कंपनी का अच्छाई देखने से पहले ये देखो क्या क्या बुराई है, क्या ऐसी चीज़ है जो कंपनी को डुबा सकती है, समझ रहे हो ना, क्या ऐसी चीज़ है जो पूरे ग्रुप को ये ख़त्म कर सकती है। अभी देखिए DHFL company क्या ख़राब थी, वो भी अच्छी थे, कंपनी अच्छी थी, प्रमोटर्स अच्छे नहीं थे। प्रमोटर्स वहाँ पर क्या कर रहे थे, कंपनी को खोखला कर रहे थे। रवनीत गिल जी देख लीजिए, कोई यस बैंक खराब था क्या? नहीं था, यस बैंक भी अच्छा था, खराब करने वाला कौन था, राणा कपूर। तो केवल एक गलती और एक इंसान ही पूरी कंपनी को ले डूबने के लिए बहुत काफ़ी है। तो केवल डिजिटल बिजनेस में ही आप लोग को अच्छा खासा परफॉर्म देखने को मिला और उसके बाद फाइनेंस सर्विस में ही थोड़ा बहुत, लेकिन सब में आप लोग को वीकनेस देखने को मिला। ओवरऑल अगर आप देख लेना चाहते हो gross value of sales service का, तो पहले कितना था, 2 लाख था, अभी कितना दिखाया जा रहा है, लगभग वन लाख सिक्सटी के आसपास दिखाया जा रहा है, लगभग थर्टी परसेंट के आसपास आप लोगों को गिरावट देखने को मिला, वो भी वन ईयर के आसपास। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर अगर आप लोगों को अच्छा खासा परफॉर्म करके दिखाता कंपनी, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट आपको देखने को मिलता आज के डेट में। अब देखिए बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं कि भाई Reliance का जो डिजिटल है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, Reliance को कोई नहीं हिला सकता। बहुत सारे लोग ऐसे बोलेंगे Reliance का जो रिटेल है ना वो मतलब कोई इसको टक्कर दे ही नहीं सकता, वर्ल्ड में नंबर वन है। बहुत सारे लोग पहले जब Reliance का ऑयल और रिफाइनरी था उसको टक्कर देते हैं। मैं आपको बस इतना ही बताना चाहता हूँ, अगर एक घर या कोई भी चीज़ है जो चार खंभे पर खड़ा है और एक खंभा अगर मान लेते हैं कोई प्रॉब्लम हो जाता है, तो ये यहाँ पर ये जो है आप कंफर्टेबल नहीं रहेगा। ये जो चेयर है क्या इस पर हम कंफर्टेबली बैठ सकते हैं? नहीं बैठ सकते, कभी भी गिरने का चांस हो सकता है। इसीलिए जब भी हम एक कंपनी के बारे में देखेंगे तो ए टू जेड देखेंगे, समझ रहे हैं ना, ए टू जेड देखेंगे। लेकिन हमारी आदत क्या है, हम तो ये देखेंगे भाई ये भी मजबूत है, ये भी मजबूत है, ये वाला भी मजबूत है, एक ही तो टूटा है जाने दो। लेकिन जब गिरने के बाद लोगों को समझ में आता है नहीं इसको भी बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है करके।
और पता है सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा अगर Market में नुकसान होता है तो कंपनी के वजह से किसी को नुकसान नहीं होता, लोगों के वजह से। और जो र्यूमर फैलाते हैं ना लोग, जितने भी मतलब कि अफवाहें फैलाते हैं, उनको वजह से ज़्यादा नुकसान होता है। मैं गारंटी लिख के दे सकता हूँ, वन हंड्रेड परसेंट मैं लिख के दे सकता हूँ कि अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान हो रहा है ना तो Reliance इंडस्ट्री के वजह से नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको नुकसान हो रहा है तो लोगों ने आपका पैसा डुबाया। किन किन लोगों ने, देखिए किन किन लोगों ने पैसा डुबाया। देखिए जब Reliance का क्वार्टर टू आया था तभी मैंने ये वीडियो बना दिया था, आप लोगों को समझा दिया था कि भाई देखो रिजल्ट सही है लेकिन क्या खामियाँ हैं, क्या गलत चीज़ है वो भी हमें देखना चाहिए। यहाँ पर देखिए ये भाई साहब बोलना चाहते हैं कि क्या आप एक इसमें बोलना चाहते हैं कि Reliance have a Jio retail market. ये तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे इनका खुद की कंपनी है, अंबानी जी का कोई यहाँ पर रिलेशन है ही नहीं, ये इनकी खुद की कंपनी, इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ बोला है। अरे भाई डी एच एफ एल जैसे Reliance कैपिटल, समझ रहे हो ना, थ्री थाउजेंड का शेयर जब धूल में मिल सकता है तो फिर ऐसे ऐसे स्टॉक को ध्यान से खरीदना पड़ता है भाई, ध्यान से खरीदना पड़ता है। फिर यहाँ पर दूसरा देखेंगे, हाँ, और फिर दूसरा कमेंट देखिए तो क्या बोले भाई एक बार रिजल्ट पढ़ ले समझ में आ जाएगा। देखिए भाई एक बार रिजल्ट पढ़ ले, देखिए रिजल्ट तो पढ़ लिया लेकिन इन्होंने क्या देखा, एट प्रेजेंट देखा, प्रेजेंट में जो क्वार्टर का रिजल्ट आया है वहाँ पर क्या परफॉर्मेंस है, हमें कंपेयर करके तो हमने देखा ही नहीं कि कैसा कंपनी ने परफॉर्म किया पिछले साल से इस साल में। और देखिए कुछ लोगों का बोलना ये है कि भाई Reliance का जो बिज़नेस है काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसका जो रिटेल और जो डिजिटल बिजनेस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं it's retail and digital business is doing well. मैं मानता हूँ अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन केवल यही दो बिजनेस तो अभी इसी दो बिजनेस के ऊपर तो Reliance काम नहीं कर रहा ना, और भी सोर्स ऑफ इनकम है, सभी को देखना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना। तो ये क्या है इनके आंखों पे देखिए, शायद इन्होंने चश्मा भी पहन रखा, तो देखिए चश्मा पहन के किसी भी चीज़ को हम देखने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपने जो चश्मा यूज़ किया ज़रूरी नहीं है कि वही चश्मा अगर कोई लेके और यूज़ करेगा तो आपको भी सही से दिखाई देगा। आपका नंबर अलग हो सकता है, किसी और का नंबर अलग हो सकता हो सकता है ना। इसलिए मैं बोलूँगा कि आप केवल दो ही बिजनेस क्यों देख रहे हो भाई, और भी तो देखना है ना, सभी चीज़ हमें लोग देखना है। और ये भाई साहब जो है यहाँ पर बोल रहे हैं कि लास्ट क्वार्टर ने कंपनी अच्छा परफॉर्म किया था, मानता हूँ सभी लोग देख रहे हैं, लास्ट क्वार्टर से इस क्वार्टर में कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया। पूरी बात जानने की कोशिश करो, पूरी बात जानने की कोशिश करो। और उसके बाद देखिए एक बंदे ने क्या कमेंट किया था कि भाई तुम तो सबको मरवा दोगे, यहाँ पर देख ले सबको बर्बाद कर दोगे। हाँ वो तो किसने किसको बर्बाद किया पता चल ही रहा है, किस पता चल ही रहा है। देखिए अगर आज आपने वक्त रहते ही अगर आपने सच्चाई को एक्सेप्ट करने की कोशिश ना की ना, तो जिस दिन वक्त ने आपको बदल दिया ना, बहुत तकलीफ होगी, बहुत तकलीफ होगी, उस दिन दुनिया की कोई भी ताकत नहीं बचा पाएगा। अब जो फाइनल है वो मैं आपको बता देता हूँ, समझना है तो समझ भी सकते हैं, अगर आपको नेगेटिव में भी लेना है तो वो आपके ऊपर ये आपके ऊपर डिपेंड है। अब Reliance का जो आज के डेट में गिरावट देखने को मिला, ये गिरावट नहीं था, क्या किया Market ने Reliance इंडस्ट्री का शेयर का प्राइस को एडजस्ट कर दिया according to quarter result. According to quarter result, जो लास्ट ईयर के क्वार्टर रिजल्ट से अभी जो आया वन ईयर के वन ईयर के जो दायरे में आया, उसने क्या किया Market ने इसके क्या क्या प्राइस को एडजस्ट कर दिया और कुछ भी नहीं किया। सही है, कुछ भी नहीं किया। अभी देख सकते हैं जिस दिन क्वार्टर रिजल्ट आया था हॉलीडे में, उसके बाद हॉलीडे ही था। अब Market जब भी ओपन होता है, अब जो वर्किंग डे में जैसे Market ओपन होता है, जैसे आप लोगों को केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिलता है। क्यों? जब रिजल्ट आता था तो क्यों गिरावट देखने को मिला? तो अब क्या है कि Market ने इसके प्राइस को एडजस्ट कर दिया, अब कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आप Reliance को खरीद सकते हो धीरे धीरे, आप होल्ड भी कर सकते हो। सही है, अगर आपके पास है तो आपको और ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत हो सकता है ऊपर नीचे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अब आपको होल्ड रखना है। सही है, अब आपको होल्ड रखना है Reliance इंडस्ट्री को और खरीदने की तैयारी भी कर सकते हो आप अपने हिसाब से। तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, अच्छा है, अच्छा अच्छा है, दिखा दिया ना Market ने अपना असली चेहरा। कभी भी याद रखिएगा, सिक्के के दो पहलू होते हैं। लोगों ने आपको केवल एक ही पहलू दिखाया दिखाया है और Market ने आपको दूसरा पहलू दिखा दिया आज के डेट में। तो कभी भी याद रखिएगा, सिक्के के दो पहलू होते हैं। सही है, आप एक पहलू को देख के आप बहुत ज़्यादा जो है कॉन्फिडेंसली बोल सकते हैं ये सही है वो सही है, लेकिन दोनों तरफ देखना पड़ेगा। एडवांटेज के साथ साथ आप लोगों को डिसएडवांटेज भी देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नहीं तो अगर आपने क्या क्या खामियाँ हैं कंपनी में नहीं देखो नहीं देखोगे तो नुकसान होने का चांसेस बढ़ जाते हैं। बाकी आपकी मर्जी है भाई, नुकसान होगा तो आपको होगा, उसमें मेरा क्या लेना देना, प्रॉफिट भी होगा तो आपका होगा, मुझे जैसे खरीदना बेचना वो तो मैं खुद करूँगा, बाकी आपकी मर्जी। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एंजल ब्रोकिंग में डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए, अगर आपको डीमेट अकाउंट फ्री में दिया जा रहा है, सही है, डीमेट अकाउंट के साथ साथ आप लोगों को नॉलेज भी मिल जाएगा। वैसे भी एंजल जीरो जैसे जो प्लेटफॉर्म है, अच्छे वाले प्लेटफॉर्म जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, इंटरडे, फ्यूचर ऑप्शन, शॉर्ट और लॉन्ग टर्म सब कुछ बताया जाता है। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्ज फ्री में, एक ग्रुप में आप लोग को ऐड किया जाता है जहाँ पर आप लोग को नॉलेज वगैरह टिप्स वगैरह दिया जाता है। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्रा डे ट्रेड में जो हर जगह लिया जाता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दिया गया है।